तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ ऐसे 5 गेमिंग माउस जो अंडर 1500 आप भाई कर सकते हो अगर आप एक गेमर हो तो आप एक अच्छे गेमिंग माउस की तलाश में होंगे और जो गेमिंग माउस है वो आपको अच्छे प्राइस ब्रेकेट में मिल जाते हैं तो मैंने सोचा क्यों ना 1500 एक डिसेंट सा बज़ेट है और मैं आपको सारे ही माउस ऐसे बताऊं 5 के 5 जो 1500 ले सकते हो और सभी की रेटिंग जो है वो 4 प्लस है और 5 और सभी ही आपको Amazon से देखने को मिल जाएंगे और लिंक्स में आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगा तो चलिए वीडियो के साथ आगे बढ़ते हैं अगर आगर आपको वीडियो अच्छी लग जाए तो वीडियो को लाइक जरू कर देना और ऐसी और वीडियो फीचर में देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना चलिए बढ़ते हैं आगे तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम यहाँ पे 5 माउस की बात करेंगे और 5 नमबर पे जो मैंने माउस अपनी इस वीडियो में रखा है, इस लिस्ट पे रखा है, वो है Red Dragon की तरफ से Cobra M705 and इसका selling price 1500 रुपीज है, exact 1500 and यह vary करता रहता है तो आपको generally sales में तो यह जादा dropped price के साथ देखने को मिलेगा इसमें आपको 7200 DPI देखने को मिलता है and 5 DPI levels, 800, 1200, 1600, 2400 and 7200 तक आपको मिलते हैं 7 buttons आपको इसमें मिलेंगे, 3 memory modes भी देखने को मिलते हैं, 144 gram weight है, 5 backlight colors, 150 gram इसका weight है तो यह एक काफी decent option है अगर 1500 के range में हम देखें and मैं आपको फिर से बता दूँ कि अगर आप sale वगेरा में इस particular mouse को लेते हो तो आपको जादा कम price के साथ यह देखने को मिल सकता है उसके बाद दोस्तों जो 4th number पे हमने रखा है वो भी Red Dragon की तरफ से आता है लेकिन M607 and इसका selling price है 1279 रूपीज इसमें भी आपको 7200 तक का DPI देखने को मिलता है and adjustable है 800, 1200 and up to 7200 तक 7 color RGB color modes and 6 buttons and 279 gram weight तो यह थोड़ा सा heavy है but it's a good choice and अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं बात करते हैं 3rd number पे आने वाले mouse की तो जो 3rd number पे हमने gaming mouse रखा है वो आपको almost 1100 रूपीज का मिलता है and यह TechNet की तरफ से Raptor M268 integrated इसमें 3200 DPI मिल जाएगा आपको adjustable है 1600, 2400, 3200 पे and तो काफी अच्छा आपको mouse control भी देखने को मिल जाएगा 6 button design है 152 gram weight है and इसकी जो cable है वो काफी अच्छी है तो दोस्तों यह एक light weight mouse है तो अगर आप light weight mouse जूनते हो तो आप इसको particular को you know prefer कर सकते हो इससे जादा light weight भी obviously आपको मिलेंगे देखते हैं आगे list में हमारे पास क्या है तो यह रहे हमारे पास 3 mouse जो 5, 4 and 3 की position पे हमने रखे हैं अब बात करते हैं कि second number पे हमारे पास कौन सा mouse है तो second number पे हमने amazon basics का gaming mouse रखा है जो आपको 1200 रुपीज का मिलता है इसमें भी आपको 3200 dpi ही मिलता है dedicated keys मिलेंगी switch करने के लिए 200 400 1200 1600 2400 3200 136 gram इसका weight है तो यह ज्यादा light weight है although आपको इसकी look इतने अग्रेसिव नहीं मिलती बढ़ यह एक overall बहुत जादा अच्छा light weight और जादा अच्छी rating के साथ आने वाला mouse है आर्जी भी support करता है six buttons मिल जाएंगे compatible with windows 7 8 सारे ही आपको 7 8 & 10 के साथ compatible मिलते हैं अब यहाँ पर बात करते हैं number one पे देखो मेरा इस video में कहीं भी मतलब यह है कि यह वाला mouse सबसे अच्छा है यह वाला सबसे अच्छा नहीं है जो one number 5 सबसे अच्छा होगा it's totally subjective क्योंकि आपको आपके budget के हिसापसे and brand के हिसापसे अलग-अलग mouse अच्छे लग सकते हैं तो यहाँ पर यह मतलब बिलकुल नहीं है कि number one पे आने वाला सबसे बेस्ट ह है वो हो सकता है कि आपके हिसापसे कोई और बैस्ट हो तो प्लीज यह चीज़ आप अपने पर ही रखना है अगले माउस की जो हमने number one पर रखा है तो number one पर हमने रखा है लिनोगो की तरफ से M200 गेमिंग माउस 1400 रुपीज में आपको मिलता है ओवरॉल बहुत ही देखने को मिलता है तो दोस्तों यह है कुछ माउस अंडर 1500 जो मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनाई और सारे ही माउस अच्छी रेटिंग्स के साथ Amazon पर आपको देखने को मिल जाएंगे अगें डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स मिल जाएंगे तो आप उन लि पता सकते हो और किन प्रोड़क्ट पर आप वीडियो चाहते हो ऐसी ही सीरीज तो चलिए आज की वीडियो बास इतना ही है अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दिजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए वचिजिए था लौट